शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मरने वालों का बाकी यही निशा होगा। 23 जन्वरी 1931 को भारत के क्रांतिकारी वीरों को भगत सिंग, राजगुरू, सुखदेव जी को फासी दे दी गई थी। एसेंबली में बं फैकने के जुर्म में अंग्रेजी हकूमत ने उन्हें फासी पर चरहा दिया था। उन्होंने कहा था बहरों को आवाज सुनाने के लिए धमाकों के उचे शब्दों की जरूरत होती है। India celebrates शहीद दिवस annually on 23rd of March to tribute the martyrs Bhagat Singh, Sukhdev Thapar and Shivram Rajguru. This day has very important significance in Indian freedom struggle. They were hanged till death on 23rd of March. They were the hero of independence struggle movement. So, आज का ये दिन इन शहीदों को समर्पित है और इन तीनों शहीदों को शत-शत नमन जो की हस्ते हस्ते फासी के फंदे पर देश की आजादी के लिए जूल गया। आए वतन आए वतन हमको तेरी कसम तेरी राहों में जहां तक लुटा जाएंगे पूल क्या चीज़ है तेरे कदमों पे हम भेंट अपने सरों की चड़ा जाएंगे आए वतन आए वतन हमको तेरी कसम तेरी राहों में जहां तक लुटा जाएंगे आए वतन आए वतन सह चुके हैं सितम हम बहुत गैर के अब करेंगे हर एक बार का सामना सह चुके हैं सितम हम बहुत गैर के अब करेंगे हर एक बार का सामना जुक सकेगा न अब सर फरोशों कसर चाहे हो खुन तलवार का सामना